हेलो फ्रेंड्स, आपने Income Tax का चालान पे कर दिया है बट उसमें Assessment Year गलत सेलेक्ट कर दिया है, एडवांस टैक्स की जगह सेल्फ असेसमेंट टैक्स कर दिया है। तो इस तरह की जो भी आपने मिस्टेक करी है, क्या उसका करेक्शन पॉसिबल है? यस, Income Tax ने अब स्टार्ट कर दिया Income Tax को करेक्ट, Income Tax challan को जो गलती हुई है वो आप करेक्ट कर सकते हैं, बट उसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, तो वो सारी आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं एक बार फिर से CA ROHIT VISHNOI और आज आपके लिए लाया हूं कि अगर आपने Income Tax challan में कोई मिस्टेक कर दी उसे आप कैसे करेक्ट कर सकते हैं online. तो बिना देरी करे स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, लेट्स स्टार्ट। तो my dear friends, पहले टर्म्स एंड कंडीशंस हम डिस्कस करेंगे, फिर मैं आपको online करके भी दिखाऊंगा कैसे हम करेक्ट कर सकते हैं। तो these are the terms and conditions. पहली इन्होंने बता रखा है कि Assessment Year 2021 के बाद ही के जो चालान है उसमें मिस्टेक हुई है वही आप करेक्ट कर सकते हैं। सेकंड में बताया कि challan correct रिक्वेस्ट केवल एक बार ही दी जा सकती है, अगर दोबारा करना है तो जुरिस्डिक्शनल ऑफिस के थ्रू होगी। थर्ड में इन्होंने बताया challan correction request can be submitted only for minor head, कौन कौन से हैं, 100, 300 एंड 400 एंड मेजर हेड। इन तीनों से रिलेटेड जो करस्पॉन्डिंग मेजर हेड है उसमें रिक्वेस्ट हो सकती है करेक्शन की, इसके अलावा कोई हेड में चेंज रिक्वेस्ट नहीं हो सकती। एक बार हम इसे online और अच्छी तरह समझ लेंगे। अब ये तीन कंडीशन बहुत बड़े दे रखी हैं। मेजर हेड और माइनर हेड में जो चेंज की लिमिट है वो 30 डेज है। इट मीन्स अगर आपने आज चालान जमा करा है इसके विद इन 30 डेज आप ये मेजर हेड माइनर हेड में चेंज कर सकते हैं। सिक्स में बताया कि Assessment Year की जो टाइम लिमिट है चेंज करने की वो है 7 डेज। अगर आज आपने पे करा है तो विद इन 7 डेज हम कर सकते हैं। तो ये सारी टर्म्स एंड कंडीशंस मैंने आपको बता दी है। अगर आपका क्राइटेरिया भी इनमें फॉलो करता है तो आप अपना चालान करेक्ट कर सकते हैं। अब चलते हैं हम online कैसे अपना चालान हम करेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले हमने लॉगिन कर लेना है, सर्विसेज में जाना है, challan correction पर जाना है, क्रिएट challan correction रिक्वेस्ट। अब हमारे केस में क्या है, Assessment Year 24-25 मुझे करना था बट मैंने 23-24 कर दिया, तो मुझे Assessment Year का रेक्टिफिकेशन करेक्शन चाहिए। तो चेंज इन Assessment Year पर टिक करेंगे, आगे चलेंगे यहाँ से कंटिन्यू। Assessment Year कौन से Assessment Year आपने वो चालान पे करा है वो यहाँ पर 23-24 में मैंने पे कर दिया, तो करना था मुझे 24-25 में। इस वाले चालान को मैं सिलेक्ट करूँगा, देन कंटिन्यू। अब देखिए यहाँ पर 23-24 एग्जिस्टिंग है, मुझे इसे अपडेट क्या करना है 24-25 में, देन कंटिन्यू। इसके बाद एक बार कहेगा आप वेरीफाई कर लीजिए, हमने वेरीफाई कर लिया है, अगेन हम करेंगे कंटिन्यू। अब यहाँ पर ये ओटीपी से वेरीफाई भी कराएगा, तो I would like to verify, हम इसे ओटीपी से वेरीफाई भी कर देते हैं जिससे हमारा ये काम पूरा कंप्लीट हो सके। कंटिन्यू।
ओटीपी डाल देते हैं हम। ये मैंने ओटीपी डाल दिया, ये वैलिडेट कर दिया है। यहाँ पर आपका आ गया submitted successfully, changes to challan have been successfully submitted and email and SMS confirming successful submission has been sent. मतलब ये आपका सबमिट हुआ है, प्रोसेस नहीं हुआ। इसे चेक करने के लिए आप ई फाइल, ई पे टैक्स पे जाइए, पेमेंट हिस्ट्री पर जाइए। तो यहाँ पर आप देखेंगे अभी असेसमेंट यहाँ पर पुराना वाला आ रहा है, ये अपडेट नहीं हुआ है, but within 24 to 48 hours ये अपडेट हो जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा फंक्शन, काफ़ी लोग परेशान होते थे पहले करेक्शन के लिए, जुरिस्डिक्शनल ऑफिस को ग्रीवेंस डालनी पड़ती, बहुत ही टाइम टेकिंग प्रोसेस होता था, बट आज आप घर बैठे ही अपना चालान करेक्ट कर सकते हैं। बट इसकी दो टर्म्स एंड कंडीशन जरूर याद रखिए। असेसमेंट ईयर का जो चेंज होगा विद इन सेवन डेज होगा, मेजर हेड माइनर हेड का चेंज होगा विद इन थर्टी डेज होगा, और अगर आपने एक बार चेंज कर दिया है तो उसके बाद कोई भी चेंज जुरिस्डिक्शनल ऑफिस के थ्रू होगा। तो I think काफ़ी गवर्नमेंट ने यहाँ पर हेल्प करी है, ये जेन्युइन प्रॉब्लम थी, काफ़ी लोग इस चीज़ के लिए गवर्नमेंट से पहले भी कह चुके थे सर ये online एक फंक्शनलिटी दे दीजिए, तो गवर्नमेंट ने फाइनली देर आए दुरुस्त आए, वो वाली बात सुन ली है और हम online correction कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक छोटी सी वीडियो बट आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं यूज़फुल होने वाली है, और अगर आपके दोस्त भी परेशान हैं कि हमने चलान में मिस्टेक हो क्या करें, तो उनसे भी ये वाली वीडियो आप साझा करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching this video. हम मिलेंगे next video my dear friends. Bye bye, नमस्कार, धन्यवाद।